तो सुन लो सब लोग भाईया क्या बोल रहे है कि जिस जंगल चे हम पैदल जा रहे है न वहाँ पर क्या है भाईया शेर है बालो है लो सुन लो भाई अब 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 बॉणिंग अभी सुबह की आठ बज रही है और मैं जस्त अभी अपने रोम के भार निकलाओं और अब जा रहे हैं फिलाल गूमने के लिए और मैं अब आपको दिखाता हूँ पूरा युसमग पर फिलाल आप यहां के नजारे देखो यार कितने प्यारे नजार है रोग यह भाहर लेके चलता हूं मैं थोड़ा सा और व्यूज देखो काफी बटरफ्लाइज है यहां पर एक्चली एक सामने एक मंदिर है मैं थोड़ा सा जूम करता हूं यहीं कई मों मंदिर है और यहां पर अभी ओम जय जगदीश जी की आरती चल रही है विच वस कंप्लीटली अनेक्सपेक्टड और रात को यहीं से ओम नमस्षिवाय की चैंटिंग भी हो रही थी और अगर इस साइड आप देखोगे तो इस साइड सामने की साइड मस्जिद है तो इससे ज़्यादा और क्या चाहिए यार इससे ज़्यादा और क्या आप यूनि चाहिए खैर आप नजारे देखो यार कितना प्यारा लग रहा है सुबह और अभी as usual कोई नहीं है टूरिस्ट यहां पर आना शुरू करते हैं दहस ग्यारा बारा के आसपास मॉर्निंग में आपको कुछ नहीं मिलेगा तो आप वापस यहां पर नेचर में वाक कर सकते हो म कुमालूम होगी वो चीज तो उसने काफी हल्प कर दी और ब्लैंकेट भी था तो as such कोई खास थंड नहीं लगी पर as usual अभी वापस गर्मी है मिक्स मौसम रहता है यहां पर तो चलो अभी चलते हैं फिलाल एक बात और बताना चाहता हूं यूस्मक के बारे में आपको पता यूस्मक को यूस्मक क्यों कहते हैं यूस्मक को यूस्मक इसलिए कहते हैं because यूस का मतलब होता है जीजस और मर्ग का मतलब होता है मेडोज तो ऐसा माना जाता है कि जवादियां देख रहे हैं जो आप जगे देख रहे हैं मेरे सामने यहां पर एक बार किसी टाइम पे ज वीजस ने वॉक किया था ऐसा मैंने सुना है अब आके मुझे यह मत बोलना कि भाई कुछ भी बोलते रहते हो तुम पर यही मुझे पता पड़ा यहां के बारे में तो इसलिए मैंने सोचा आप लोगों के साथ यह बात शेयर करूँ और अभी हम जा रहे हैं थोड़ा ब्रेक अब नाश्था कर लिया अलू पराठे पैक कर वाली है जाँ पर अब यहां पर हम जा रहे हैं वहां पर कुछ भी नहीं मिलेगा और अभी एक गाइड मेरे साथ चल रहे है और उनके साथ गोड़ा भी है ऐसे तो मैं पैदल ही जाओंगा मुझे गोड़े को तकलीव नहीं होती है आपको as usual मालूम है पर फिर भी साथ में लेके जा रहे हैं कि अगर थोड़ा थक गया तो बैठ जाओंगा गोड़ा बहुत प्यारा है मज़ा आएगा इंसानों से ज्यादा गोड़ों के साथ मज़ा आता है जानवरों के साथ लिटरली और अभी एक गाइड भाई अब हमारे साथ है जो हमें सारे पॉइंट्स दिखाएंगे यह रहा भाई गोड़ा भाई इसका कुछ नाम है क्या नूरी नूरी अच्छा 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 अभी अपन कहां चल रहें भीया क्या बोल रहें अच्छा बर्गा ओर डग डोलन प्ली हो हमारे यह भीया क्यों यह भाई बगा वाra दियू यह झाल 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 तो सब लोग भाईया क्या बोल रहें कि जिस जंगल चे हम पैदल जा रहे हैं वहाँ पर क्या है भाईया शेर है बालो है लो सुन लो भाईया रात को निकलता है बेड़ बगरी को कारता है अच्छा मगर दिन में नहीं होता है कहीं आता है किसी जगह पर अच्छा जब उनको पता चलेगा यहां से कोई नहीं चलता तो बिशेर तो निकल सकता है बालो भी अच्छा पर आपको तो इससे लड़ने का आदत होगा ना इसको सकता है अरे बाकि यसी कुछ नहीं कрते हैं आप इतने साल से आ रहेये आपको थोड़ी कुछ की रहेगा ने करी आपको दिखाये बहुत से ओ बार देखाया अच्छा पिसे पिछे हमारे साथ आया पको देखर हमारे साथ शेर शेर खोना धीर एकनंह अगया अच्छ क कुछ नहीं कहा हम लाश्त गया हम बेट जब गांगों के सामने पहुँछ घर जिए जला गया अब हुआ अब तो जादा मजा आने लगा हुआ इससे उपर उपर ज्यादा मजा से नहीं आप जो डरा दिय conclude cream कोई टाशल में प्रेश Memorial अश्श Qur neck तो टेंट अगर होता है उपर तो उपर भी तो वह हो सकता है न अपना शेर आ सकता है न रात को आ सकता है क्यों नहीं आ सकता है अच्छा आता है यह पूरा यूसमग जंगल को के बीच में बनाया ना ना हाँ पूरा प्रेके ही हाँ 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 है बस आज आए सामने तो घरवालों को बताएंगे हम लड़के आरे शेर से अच्छा पर उसको उसको वह अभी आसपास होगा तो उसको तो मालूम रहेगा नहीं यह जा रहे अच्छा हाँ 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 जो चोटे गोड़े बच्छा खाया अच्छा खा गया हाँ खून पिया शेर खाली खून पीता है बच्छे के दो चोटे गोड़े बच्छे ना हाँ हाँ दो मेने का तीन मेहने का चार मेहने का अच्छा उनका भी खाया बह बाग नहीं है और भालू वह बढ़ा वाला बादर बहुत इतना बड़ा है अच्छा बल्यक है ब्राउन होगा ब्राउन है कर दूसरा किसम है अच्छा वह बहुत लम्बा यहां से वहां तक अच्छा पिछले साल हम गये थे उस साड में आदे रास्ते में देखें दो बच्चे छोटे शेर के बच्चे हैं अमने बोला पेले ये बिली है वह पहले छोटे थे अच्छा जब थोड़ा सामने गया ना सरम दो तीन आदमी थे अच्छा जब वह उठा उसने ऐसा खींचा इतना बड़ा हो गया वह बच्चे दोनों अच्छा था ना उसवकर छोटा होता है जब वह खिचाई लगाता है लंबा होता और उच्चाई भी बहुत होती है उसकी अच्छा पिर आम वापसा उन्हें भी खूशने किया वह बया प्रेदे लागे हम पीछे आया वापसा अपन जहां से नीचे से आरे वाँ से कितना किलो मीटर है टाइम कितना दो तीन घंटा जाके आने का की सिर्व उपर जाने का जाने का दो तीन घंटा अच्छा अच्छा अब आपना है दो तीन घंटे लगते हैं भाई उपर जाने के और अगर पैदल जा रहे हो तो वैसे तो गोडे पे भी उतना ही टाइम लगेगा वो भी तो पैदल ही चल रहा है और उपर भाईया बता रहे थे कि उपर जाके आप कैम्प लगा सकते हो अगर आपके पास कैम्प है तो पर कैम्प अवेलेबल नहीं है वहाँ पर आपको खुद कही ले जाना पड़ेगा संसेट पॉइंट है ना भाईया संसेट पीक संसेट पीक संसेट पीक सबसे उपर जाके संसेट पीक आता है वहाँ पर जाके आप अपनी रात गुजा सकते हो टेंड के अंदर और खाना भी नहीं मेलेगा खाना भी साथ मेले के जाना है अभी यहां जाना है उदर जाना है if you guys will think then this trek is also not easy if you will see my heartbeat is currently at 168 so I 가xi पहन पैन के जाता हूं उसमें heart-beчно डिखती है ढो 168 चल रही है औब ह्या है कि मजाग चल रहा है यहां पर तो मजाग नहीं है कुछ लोग बोलते है कि सिर्फ वीडियो बनाने के लिए ऐसे डाला है फिर बाद में गोड़े पर ही जाए गई है इसलिए मैं बोल रहा हुआ कर दो अर दिन पहले मेरे साथ एक लड़की आया थी तूरिष्टी सर उसने भी बोला मुझे प्राय कारना है अच्छा जब वहां से चड़ा है जहां पर मैं आपके लिया सर उसने वहीं पर बोला मैं थख गया मैं नहीं चल सकता अच्छा अच्छा मैं बोला मुझे गोड़े पर बैखना है मगर मेरा वीडियो नहीं बनाना और फोटो नहीं पर लेना है अच्छा क्योंकि जिनको मैं दिखाऊंगा वह बोलेंगे आपने ट्रेक कार नहीं सकते सुन रहे हो भाई लोग लोग ऐसा ही करते हैं तिर मैंने उसका कोई गोड़े पर वीडियो नहीं बनाया मेरे मेरी भी बहुत सारी फ्रेंड्स रहेती है माँ पर में को पता है उनका नीचर कैसा है तरहले उसने उसमारग में बोला मुझे कहीं नहीं गोड़े पर बैखना है आप खाली साथ रहा है मैं पूरा ट्रेक करोगा तिर वह बोलता आपने अच्छा जिसे दिन लिया बहुत अच्छा जंगल है बहुत अच्छी घासी हवा चल रही है हवा मतलब थंडा माहूले आपर गरम नहीं है बिलकुल भी ऑक्सिजन भी अच्छा है हवा एकदम प्याओ रहे है तो दिक्कत नहीं है जा सकते हो अगर ट्रेकिंग करते हो आप लोग तो बही कित्ती सांस पूल रही है आपको दिख रहा है क्या यार दिख नहीं रहा होगा शायद पर मैं डाल दूँँ आ वान सेविंट देख लो किसी ने कहा था ऐसे ही फेक वीडियो बना देते हैं ट्रेकिंग पर जाने का भाना करते हैं नटक करते हैं पर ऐसा नहीं होता है भाई क्योंकि माना ट्रेक डिफिकल्टे पर मजब होताता है ऐसी कुपसूर बहुत मज़ा आता है सज बता रहा हूँ शेरों से भाहर आके सारी चीजों को थोड़ा त्याग के एक बार देखो तो सही थोड़ा कमफर्ट इंटरनेट वाइफाई मम्मी पापा हस्बेंट वाइफ सिर्फ कुछ दिन के लिए एक बार छोड़ के देखो मेंटल डिटॉक्स बॉड़ी का डिटॉक्स हर चीज का ऐसा डिटॉक्स होगा न कि आपका दिल खुश हो जाएगा वापिस रिजिवनेट हो जाओगे पूरे साल भर के लिए खेर मैं तो सोलो ट्रेवल करता ही रहता हूँ और ट्रेवलिंग इसमाई पैशन और मज़ा आत है पर अगर जो लोग नहीं भी करते है ना रेगुलर ट्रेवलिंग तो भी कुछ दिन पाणों पर आ जाओ समुन्दर के पास चले जाओ ट्रेकिंग कर लो कुछ ऐसा कर लो जो आप लोगों का दिल खुश कर दे अलग अलग जानवरों की आवाज आ रही है चोटे चोटे क्रिटर्ज यह देख लो मैंने भाईया से अभी लकड़ी हाथ में ले लिए टाइम लगेगा अभी दो घंटे लगेंगे शायद तो उपर चलके मैं आपको दिखाता हूं नजारे और बीच बीच में कुछ अच्छे नजारे दिखेंगे तो दिखाऊंगा ज़ज अब ट्रेवल करते हैं न नॉर्मल तब फिल्म करना बहुत आसान रहता है पर सोलो ट ठोड़े ठोड़े शूटिंग करता जाता हूं और दिखाता जाता हूं चलो चलते हैं उपर की तरफ और मजे लेते हैं आगे आने के बाद यहां पर एक प्यारा सा जर्ना दिखाए भाई दिखाता हूं कैसा दिख रहा है यह नीचे बहता हुआ जा रहा है यूसमग में औ और आपको पता है यहां के सारे जरने नदिया सब कुछ जेलम में ही जाके मिलते हैं जो मैं आपको पिछले तीन-चार व्लॉग से बता रहा हूँ अपनी आफबीट कश्मीर की ट्रेवल सीरीज में यह जितने भी जरने सब महीं जाएंगे पानी बहुत थंड़ा है भाई बहुत थंड़ा जीरो डिग्री माइनस रुकिये भाईया बुला रहे हैं देखे क्या बोल रहे हैं हम जादा ही तेज चलने लग गए हैं कुछ लोगों ने बॉनफायर जलाई होगी मालूम नहीं कुछ कुछ ट्रेकर्स आते हैं यहां पर लेते हैं भाई मॉनफायर और यह वाला वो जर्ना है सामने और मैं जादा ही तेज भागने लग गया रेस कर लो भाई इतनी भी क्या जल्दी है उपर जाने की और यह हमारा प्यारा सा घोड़ा दिखाता हूं डरपोग बहुत है पर होप सो डरेगा नहीं पास में जाता इसके भाई भाई भाग मत जाना हूं कि वह देखा फिर भागा है हूं कि मैंने बोला तो ना कितना डर्पों के यह दरता है इसको जरासा भी छूओ तो कि और वह पीछे बहरा है जर्ना कि क्या रहे भाई इतना ढरता क्यों है तू आप इसका खाना थोड़ी लायोंगे लाए है क्या खाता ही है चना आप चाना आमकाई क्या डर्रा गाई किती जल्बी पढ़ गया हाँ कि इनको सबसे ज्यादा मज़ा किस ठीज में आता है कि खाने में नहीं मतलब कुछ काम ऐसे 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 इसको खुछी से अच्छा लगता है ना और यह जो इसके बालो में है यह क्या है यह गास लगा है अब इसको में निकालोंगा कि बड़े प्यारे होते हैं कि अगरी थी बोटल तो लेके नहीं आया तो भाईया ने बोला कि यह वाला जो पानी है ना यह पी सकते हो तो मैं यही पीने जा रहा हूं कोई मिलावट नहीं है एकदम साफ है थोड़ा से मेला यहां पर पर उपर से जो आ रहा है न वो एकदम साफ है चलो थोड़ा थंड़ा पानी पिया जाए भाई गला खराब करने की तो कोई इच्छा नहीं है पर ठीक है पी लेते हैं प्यास लग रही है यहां से पीए यहां से पीए है किलो भाईया किता थंड़ा पानी है देख रहे हो बहुत मजा रहा है बहले थंड़ा पानी पर बहुत मजा रहा है चलो भाईया उपपार चलते हैं मन तो ऐसा कर रहा है ना हलू पर भाईया ना आया न तो अभी कुल फी जम जाएगी पूरी भेन कर ठंड़ा पानी है यार पर मजा बड़ा आ रहा है पता नहीं क्यों चलते हैं और अपनी जर्नी कंटीनियू करते हैं अगल में क्या फटा हुआ मिला गांदी जी नोट कुन फाल के जा रहा है यार यहां पर कहीं पर खीचड बहुत है कहीं नहीं आगे आके पूरी जगे पर खीचड बहुत है यह देखो तो साइट साइट से हो के जाना जदटन जण इस किषले चड़ी क्यों है जाना स्यूं अपर अबम्हा ने वट्रू प्रूफ है तो दिक्कत नहीं है पर महजा बढ़ा रहा है चोड चये ऑए भया यह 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 क्या होता है यह यह लिजे साफ ने यह जाए twenties अभल यह तो इसको को इसको कोई नही खाता तो कि ओटा कोई कुछ लगता नहीं है ऐसको इस गिरता हिदागा हम आग ट्जा ग्रामने चलता हिकना हिख आज प्रो 하겠습니다 किसे गरता हुथ अच्छ अच्छ गरने तो आफ़ आप में प्राइजा कर्म ह mism all class अच्छा बंदरो का खाना नीचे की तरफ धलाना है और नीचे की इधर उपर नीचे है यह यह काला काला वह बॉन फायर है मतलब जो आग जलाते जलाए है तो यहां के गूले पेड जल जाते हैं क्या यह मैं गलते है जुआ उप जाते हैं है वह मतले करने तो वह तुछ गूदे, बझाट्न आगर बंदफ पर फिया मवद इस लगा देट की अपलो नीचे है and if you are trekking in this jungle all alone then I would suggest that you travel only with authorized guide which is recommended by Jammu Kashmi Tourism because inside in this jungle you find absolutely no one except locals so anything bad can happen to you so I would suggest that be very cautious okay and after going a little further this is the one that is going to be the same water you can drink it? this one okay the bottle is not coming from this so the bottle will need to be done this one is more beautiful look at how sweet the pool is in the jungle this is a jungle pool? this one is a small pool look at how sweet the pool is in the jungle look at how sweet the pool is in the jungle देख रहे हो पूरे जंगल में ये जंगली जो फूलें कितने प्यारे लग रहे हैं एकदम गुलाबी रंगे गुलाबी वाइट यल्लो ब्यूटिफुल चलिए भाईया पानी पिया जाए वापस मज़ा आरा है यहां पर बैठके और गोड़े सापको तो पूरी देर भूख लगती है वो तो खाते ही रहते खाना इनका खाना तो इतना इसली अवेलेबल है खाना इधर और सामने पानी पर क्या सही जगे यार इटके नजारे कोई भी नहीं है जंगल मेरे गाइड भाया मैं कुछ शेर कुछ भालू और मेरी ये लकड़ी हाँ चलो थोड़ी देर बैठके चलते हैं आगे की तरफ काफी है मार रहे एक दूसरे को मार पान पानीज जोड़ी ओिलको क कि घृढ करहे ठिग मेरे की तरफर मेरे को प्लाकते ही मतली है वाइड लाइफ दिखने लग गया भाई वाइड लाइफ इस हीर वो बैठा है साम में भाग गया बाग गया वेडर वो इतनी प्यारी हो रही है कि समझो खुदा महरबान हो आपके उपर और बिल्कुल भी धूप नहीं है अभी तो यार इसलिए थोड़ा सा ट्रैकिंग जो है वो इजी हो गई है वरना इतना पसीना आता है और जान निकलती है भाई ख्यार अच्चे पुल यहां से होके हम उपर जा रहा है एक जो आपने पीछे देखा और एक यह यह पानी एकदम साफ है इसको पी सकते हो यह उपर सही आ रहा है अभी फिर पानी पीएंगे पता रहें कि यह भालू ने खोदा था इसको अब कल का है कि आज का मालूम नी और क्या निकाल रहा है यह निकाल रहा है यह निकाल रहा है यह निकाल रहा है यह निकालता है यह खाता है यह खाता है यह भालू खाता है यह वो नीचे से निकाल के यह नीचे ही उखता है ना यह पोड़ी होता है? तो यह है क्या। यह तो जंगी भूती है है तो लिय कोई महलुं में लिएainen वोई खाता है बस बैस और आजम और यह आदमी नवघा सकता यह वह यह गोड़ा भी नभी नभाइगा मैं? अच्छ अच्छ यह धोल नहीं नभा का अज इसको भुटा बोलते है वो भुटा हिसा है जो बॉरव भालु खाता गो तोना वोड़ा हो गाराग पर दो फूद देल की करें तो कह राप को त्यूदा को अराम से बिठो कही निह जाने का है भाई मज़ा ही अलग है यहां पर शांती से बैठ सकते हो यार कोई भी एक भी बंदा नहीं है जस हम तीनी लोग गुम रहे हैं और देखो वाई साइट के नजारे जहां आपका मन करें वहां पर बैठ जाओ बस यहां पर भालू है तो थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ा है आप यह देख रहा है मेरी जो इसकिन अमरना तेहत्रा पे पूरी फट गई थी अभी भी रिकवर नहीं हुई है और अब तो मेरा हाथ जो फटा था वो भी अब नलू हो गई देखो दिखाता हूं यह देखो दिख रहा है यह पूरी नहीं स्किन आएगी पूरे हाथ की इतना गंद संबन हुआ है भाई आपने अमरना तेहत्रा का व्लॉग देखा होगा नहीं देखा तो जाके एक बार देखना मज़ा आएगा भाई और अभी फिलाल यूसमग में है और यूसमग में मज़े चल रहा है यूसमग में व्लॉग बनाया जा रहा है आप लोगों के लिए तो इस लॉग को भी प्यार देना और सब्सक्राइब करना प्लीज बस अभी पांच-दस मिनट में चलेंगे थोड़ा सा हाट बीट नॉर्मल हो जाए ज्यादा भी हाट को भी परेशान नहीं करना ना विकॉज 170-180 हाट बीट पोच गई थी एक बाद जिम में जाते ना जिम मे इतनी जादा थकावट नहीं हो रही है और हम सुबह निकले थे साड़े आठ बजे के असपास और अभी ग्यारा बच के एक मिनिट हो रहा है और होफुली एक डेट घंटे में और हम उपर पॉच जाएंगे अपनी साइट पर तो महाँ पे चलके आपको दिखाओंगा महां जाता हूँ चलो चलते हैं गाइस उपर है टूरिस्स लोगों का काम प्लीज कच्रा मत पहलाओ यार कहीं पे भी कच्रे को साफ करो यार कहीं भी आते हो तो प्लीज यह सारी चीज़े डस्बिन में डाला करो और नेचर को हाम मत किया करो सिंस मैं तो इंदौर से हूँ इंद नहीं होता चपा चपा क्लीन है वहां पर तो आय थिंक आयम दर राइट परसन तो टेल यू गाइस तो कीप आवर प्लेस सराउंडिंग सिटी इन्वार्मेंट एवरीफिंग कंप्लीटली क्लीन प्लीज यार समझो इस बात को खैर थोड़ा आगे चलने के बाद पे मुझे बहुत सारे हट्स दिख रहे हम वहां से चलते वह आ रहे हैं इदर सामने से और यहां पर काफी सारे हट्स हैं और यहां पर यह जो लोग हैं यह रहते हैं उदर नीचे यू समग में ही है पर यहां पर अभी आते हैं गर्मी के टाइम पर जो बकरी है उसको चड़ाने और घ अभी यहां पर अच्छी खासी घास मिल जाती है नीचे चले जाते हैं ठंड के टाइम पर क्योंकि यहां पर आठाट दस फिट बरफ होती है तो कुछ भी नहीं मिलता यहां पर अभी जैसा आपको यह दिख रहा है ना यह सब बरफ में होका मुझसे भी ज्यादा हाइट पर आठ डस फिट के तो यह प्लेस एकसेसिबल नहीं होती है नॉवेंबर डिसमबर जन्वरी फर्वरी और फिर उसके बाद यह लोग वापस और बक्रियों को चराते हैं अभी हमें उस साइट जाना है उदर की तरफ वहीं पर है वो पॉइंट चलो चलो चलते रहो तो इस जगे का नाम है डग डोलन अब डग डोलन है कि रग डोलन है मुझे समझ में नहीं आ रहा है पर है आप देखो अप उपर आते ने यह तो पूरा खूला यहां पर मैदान है और साइड में यह च्छोटी सी वहीं रिवर बहरी है जिसे हम कंटिन पानी पी रहते हैं और बहुत प्यारा माहूल है आप यहां पर कैम्पिंग भी कर सकते हो कोई मना नहीं करेगा और यहां पर लोकल से परमीशन ले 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 ना यार बागी तो मालूम नहीं एक्चली यहां पर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट भी है यह जो बस कड़ी है इस सुरी ट्रक खड़ी है इसमें यह लकड़ी काटके ले जाते हैं उन नीचे वुड़न जो हाउसे हैं विकर घर देखोगे सब वुड़न ही बने होते हैं और जो हाउसबोट होती है उसमें यह चीज लगाई जाती है बिकॉज यह जो लकड़ी होती है बहुत स्ट्रॉंग ह नजारे देखो भाई बहुत प्यारे अभी खैर वह भाई पीछे गए हैं और उन्होंने बोला यहां पर मेरी दोस्ती है इन लोगों से तो मैं आपके लिए चाय बना के लाता हूं तो मैंने बोला बहुत अच्छी बात है चाय पी लेते हैं ऐसे घूपसूरत नजारों के पूरा ओपन एरिया है उपर आने के बाद फी खासी आम पर ठंड है मुझे नहीं लग रही है जस्ट बिकॉज नीचे से चलते हुए आ रहे है न तो गर्मी थी इसलिए गर्मी लग रही थी और अभी आप उपर देख सकते हो पूरा बारिश का माहूल हो गया है बस कुछ मज़ा खराब कर देती है और तो कोई दिक्कत नहीं है ऐस सच पर अब चाय पीते हैं थोड़ा यहां पर बैठ के इंजॉय करते हैं और फिर चलते हैं अपनी दूसरी साइट पर मज़े लेने और देखो यहां सही में ऐसी जगे है नहीं मिलेगी इतना इसलिए में को तो पानी पीने में बड़ा मज़ा आ रहा है थंडा पानी है बहुत प्यारा पानी है इसलिए बहुत मज़ा आ रहा है अपन जो इतना पैसा देते रुपे का विराट कोली पानी पी रहे हैं पतानी क्या-क्या पानी पी रहे हैं हिमालियन वाटर यह वाटर वो वाट इसका कोई मुकाबला नहीं कर सकता मैं लेकर आतों मैं इसको सोच रहा हूं छार उपे की एक बॉटल बैचूँ क्या ख्याल है। क्या सॐचा पानी आप आप अपाने हैं। य हूं डोने का नहीं वार्टल को फिकता है। वही आरो का पानी, वही बॉटल गंदी और इतना फ्रेश वाटर जो सीधे उपर से आ रहा हो, ग्लेशियर पिगल रहे है, बरफ पिगल रही है, ऐसा पानी कहां मिलेगा ना, खैर, मज़े लेते हैं यहां पर, और यह देखो भाई, यह जो घोड़े हैं न, यह लोट पोट कर रहे हैं यार, आप देख रहे हो, इनसानों से ज़्यादा मज़े में ही हैं दोनों, हो गई शायद इनकी मस्ती, क्या पता शायद, अपने बधन को खुजाल रहे हैं, मालूम नहीं, पर आप देख सकते हो, चलो चलते हैं, थोड़ी चाय पी जाएं, और फिर आगे की तरफ बढ़ा जाएं, जो सोलर लगा हुआ है, ऐसे लाइट आता है, यह चोटा सा, अच्छा, अंदर का, उसके अलावा लाइट नहीं आती है, यहां कोई लाइट नहीं आगी हो, अच्छा, नहीं आता है, पानी जाएट यह लोगों का शॉक यह की अधन के कारण पीते हैं, यह तरफ दुख अधन के लोगों का शौक है, कि आधन के current कारण पीते हैं, अच्छा अच्छा ये भी आदत है अंटी को टिप देने के बाद और आपको थोड़ी सी विलेज की लाइफ बताने के बाद हम वापस आगे जा रहे हैं देख लो भाई विलेज की लाइफ कितने टफ होती है सोलर से लाइट आ रही है वो भी एकदम छोटा सा बल्ब और कैसे ये लोग रहते हैं और हम लोग भाई हर छोटी बात पर हमको कम्प्लेन होती है ये नहीं मिला वो नहीं मिला मैं आप लोगों की नहीं मैं अपनी भी बात कर रहा हूं काफी कंप्लेंट से हमें लाइफ से पर इन्हें देख के लगता है कोई कंप्लेंट नहीं है तो मज़ा आता है यह सब देखकर नहीं बाते सीखने को मिलती है खैर चलो ज्यादा ग्यारन बाटते हुए आगे चलते हैं और अपनी दूसरी साइड देखते हैं अगे चलने के बाद ये गाये के बच्चे मिले हैं कित्ते प्यारे लग रहे हैं पर बात ऐसी है कि पास में नहीं आ रहे हैं यार पता नहीं क्यों ये एक लोती गाये को शायद मेरे पर भरोसा ये प्यार करवारी है बागी तो सब भाग जा रहे हैं अरे भाई कित्ती प्य किसी ने तो भरोसा किया तुम लोग मत करो तुम्हें नहीं चाहिए प्यार तो हम क्या करें तूरिस्स आते नहीं है यहां पर ज्यादा इसलिए इन लोगों को भरोसा नहीं होता है ठीक है कोई बात नहीं चलो चलते आगे की तरह बाई बेटा इसको इतना भरोसा हो गया कि अब वो मेरे पीछे ही आने लग गई देख रहे हो यह होता है एनिमल्स का ट्रस्ट देख लो अब आप अब वो मेरे पीछे पीछे चलेगी पता नहीं कब तक कोई इनको मिलता नहीं है नहीं यहां पर प्यार करने वाला खेर चलो चलते आगे हम पहुच गए हैं अपनी दूसरी लोकेशन बरगा पर अब आपको ऐसा लगेगा कि वो और यह जगे तो सेम ही दिख रही है तो हाँ कैंड आप सेम है बट इस पर्टिकुलर जगे का नाम बरगा है और यह भी बहुत अच्छी जगे है और अभी मैं फिलाल हाथ में अपन यह कुछ ऐसे नजारे यहां पर उपर अगें हर्ट से यहां यह लोग काफी पानी भर के ऊपर लेmostे हैं वो जो ज स Gibble अर बहुत प्यारा है उसका पानी बहुत थंड़ा है और प्यारा है अगर थोड़ा सा ज्यादा होता एप तो मैं तो इतना बड़ा वाला हूं कि मैं न पर नहां लेता यहां पर भले मैं कुछ लेकर नहीं आया हूँ कपड़े या कुछ भी पर फिर भी नहाता एक दम साफ मज़ेदार कोई अच्छी सी अप जगे डूड़नी पड़ेगी जहां पर बैठ के खा लें वो सामने बैठ जाओं ऐसा लग रहा है बीच में एक तो ट्राइपॉड नहीं लेकर आयों और उसकी वज़े से एक सही पत्थर डूड़ना पड़ता है जिस पर यह मेरा मोबाइल फिक्स हो जाए शॉट लेने के लिए ट्राइपॉड नीचे ही रह गया पर ठीक है कोई बात नहीं सब कर लेंगे हुआ सब प्राइपॉड ना बात नीचे है वाइपॉड से प्लीचे रहे प्लीचे वाइपॉड' बाई लोग क्या हुआ कि एक कववे को खाना डाला तो और यहां पे उनका जखड़ा चालू हो गया तो मैंने पाच्छे और रोटी डाली उसके बाद और आ गए सबको इनको दे देता तो खाने के लिए खाना ही नहीं बसता मेरे लिए पर खैर कववे को भी खाना डालना बहुत अच्छा होता है यार अपराठे और इसमें पिकल लाया हूं साथ मैं यह देखो अब इनको खाना चाहिए सबको मुझसे खाश मेरे पास ज्यादा होता तो खाना खा लिया और बस अब वापिस दूसरे पॉइंट्स पर चलने की तयारी है यह जो पीछे मेरे आप पहाड देख सकते हो ना हाँ यह भाई साब तो खाना रोकेंगे ही नहीं यह कब से खाते जा रहा है इसको जित्ती देर रोकोगे अगर 10 गंटा भी अगर रोकेंगे तो भी यह खाता ही जाएगा खैर वो जो पीछे पाहड दिख रहा है ना उपर की तरफ यहां से अगर आप 8 गंटे की दूरी पर और जाते हो तो महां से आपको संसेट पीक दिखता है हमारे पास तो टाइम नहीं है और इतनी जान भी नहीं है to be very honest कि मैं इतनी उपर जाओ अबी पर अगर आप आते हैं और अपना एमपल टाइम निकाल के आते हैं तो आप इसके उपर जाके इसके पीछे की साइड पर जगे है वहां से आप संसेट देख सकते हैं संराइज देख सकते हैं और दूसरा वहां पर कैंपिंग भी कर सकते हो आपको बहुत मज़ा यहां से approximately आपको आठ घंटे और लगेंगे उपर जाने में अभी यहां पर मैं पहुचा हूँ साड़े बारा बजे हम सुबे साड़े आठ बजे निकले थे तो बेस से चार घंटे तो हो चुके हैं यूसमक के बेस से जहां पर मेरा होटल था और अब अगर आपको यहां से और उपर जाना है तो आपको आठ घंटे लगेंगे मतलब टोटल बारा घंटे पर आपको रस्ते में हाल्ट करना पड़ेगा आप continuously इतना नहीं चल सकते हो definitely एक बात है तो आपको approximately बारा घंटे चाहिए उपर पहुशने के लिए और वही 10-12 घंटे नीचे आने के लिए और रस्ते में रिस्ट करने के लिए और अपना टेंट केरी करना क्योंकि टेंट के अलावा आपको कोई भी सोस नहीं मिलेगा उसके अलावा वूलन्स केरी करना, रेंकोट केरी करना, सारी चीज़े केरी करना क्योंकि यहां पे सारे weather एक ही दिन में पढ़ते हैं यह मैं बता दे रहा हूँ और अब हम जा रहे हैं अपनी next location पे next जगे पे और दूसरी बात यह थी कि यह जो vlog है न यह vlog बहुत बड़ा होने वाला है मतलब हो गया है already तो अब इस vlog को इस part 1 को मैं यहीं पे end करता हूँ और इसको हम continue करेंगे part 2 में तो part 2 में मिलते हैं guys otherwise इस vlog इतना बड़ा हो जाएगा कि इसको कोई देखे गई नहीं ठीक है मिलते हैं part 2 में और आगे की location में आपको महीं दिखाता हूँ और वो vlog में most probably कल upload करूँगा यहाँ परस अप्लोड करूँगा आप देखेगा जरूर मिलते हैं बाबाई